हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्पित और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ लिटरेचर पर। दोस्तों, आज हम जिस one of the finest Indian English writer के बारे में बात करेंगे वो हैं कमला मार्कंडेय। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। कमला मार्कंडेय का जन्म 1 जनवरी 1924 को मैसूर में हुआ था। उन्होंने मद्रास यूनिवर्सिटी से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। कमला ने अपने करियर की शुरुआत एक जर्नलिस्ट के रूप में की और आगे चलकर एक सफल राइटर बनी। खासतौर से उनकी शॉर्ट स्टोरीज उस वक्त के सभी न्यूज़पेपर्स में छपती थीं। भारत को आज़ादी मिलने के बाद वो ब्रिटेन में सेटल हो गईं और वहाँ उन्होंने बर्ट्रेंड टेलर नाम के एक अंग्रेज से शादी कर ली। कमला की राइटिंग्स मुख्य रूप से इंडियन एग्रीकल्चरल कम्युनिटी पर बेस्ड थीं। उन्होंने इंडियन लिटरेचर को वेस्टर्न वर्ल्ड तक पहुंचाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। 1954 में पब्लिश उनकी first novel Nectar in a Sieve एक भारतीय ग्रामीण महिला की कहानी है। इसे उनका मोस्ट पॉपुलर वर्क माना जाता है। कमला की second novel Some Inner Fury उनकी पर्सनल लाइफ पर आधारित है, जिसमें एक भारतीय महिला एक इंग्लिश मैन से प्यार करती है। उनकी अगली novel A Silence of Desire marriage और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ वैल्यूज पर बेस्ड है। मार्कंडेय की राइटिंग्स में वेस्टर्न वैल्यूज मॉडर्न और मटेरियलिस्टिक हैं, जबकि इंडियन वैल्यूज ट्रेडिशनल और स्पिरिचुअल हैं। उनकी अन्य पॉपुलर नॉवेल्स हैं Possession, A Handful of Rice, The Coffer Dams, The Nowhere Man, Two Virgins, The Golden Honeycomb और प्लेजर सिटी, जिसे बाद में शालीमार के नाम से भी पब्लिश किया गया। किडनी फेलियर की वजह से 79 इयर्स की उम्र में कमला मार्कंडेय की डेथ हो गई। तो दोस्तों, ये थी कमला मार्कंडेय। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आप किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.